भाकड़ा विस्ताफितों का सहर बिलासपूर को बसे हुए 56 साल हो गए हैं लेकिन फिर भी अभी तक नातु यहां पर स्थाई रूप सी लोग बस पाए हैं और नाहीं भगवान जिसके चलते यहां पर सौ सालों से बने पौरानिक मंदरों का बस से बत्तर हाल हो गया है जिसकी देखरेक नातु जिला परशाशन कर रहा है और नाहीं कोई राजनितिक नेता दिशकों से गोविन सागर चील में जल में स्तापती पुराने मंदिर रंगनात खन मुखेश्वर ठाकुर द्वारा मुरली मनुहर राजा दीप चन द्वारा बनाएगे गोपाल मंदिर और हनुमान मंदिर इतियादी अपने अस्तित्व की जंग लड़ रहे हैं हाला कि वाखड़ाबान के अस्तित्व में आने के बाद राज़े में कई सिरकारे आई और कई चली भी गई लेकिन हर बार बिलासपुर के लोगों की आस्ता के परतीक इन पुरानिक मंदिरों को लेकर शियासत ही हुई है और यह मंदिर राजनिती का शिकार होकर रह गए है जब इस जील का जलस्तर नीचे उतरता है तो गल रहे इन मंदिरों की दूरदशा देखी जा सकती है वरहाल अब ASI टीम के आने का इंतजार है टीम की सर्वे के बाद ही तेह हो पाएगा कि कब तक मंदिरों को सुरक्षित जगह पर स्थाना अंतरित किया जाएगा और जो प्रातरस बैसे जो मंदिर स्थापित धे उनको पूरर जीविद करने के लिए भादी जंता प्रण्टा प्रदेश में सरकार बन सुकी है वाजपा के ध्यान में ये सारा मामला फैल इतको पूरत जीविद के जाएगा इसके लिए दिवागा astrology को स्टों को यह प्र्म सब्सक्राइब दोस्तों आज हमारे सामने एक बहुती गंभीर विश्या है हमारे यहाँ पे जब से भगड़ा बांध हमारे यहाँ बना है कम से कम कोई 57 से 7 साल पहले उसके बाद यहाँ पे जो भी भगड़ा बिस्ताफिर लोग थे उनको उनके साथ तो अन्याय हुआ ही है और यहां पे हमारे बहुत इपौरानिक मंदिर थे जिनको बने वह क्रीब 100 साल के करीब हो गया है लेकिन उनकी भी सरकार अंदेखी करते आ रही है यह हमारे एक धर्म का प्रतीक भिह है और यह हमारे पौरानिक सथल भी है अगर हम इनकी अंदेखी करेंगे तो काफी समय से यह मुद्धा यहां के एंजियोज और समाजी कारा करता समाजी सोचल वर्कर्स भी उठा रहे हैं लेकिन सरकार इसकी हमेशा से ही अंदेखी करती आ रही है अब हमें चाहते हैं कि यहां के लोग एक बार फिर से ही कटा होके सरकार से एक उहार लगा सकते हैं कि आप इनको जो हमारे धर्म के परतीक हैं परानिक मंदीर इनके लिए कुछ ना कुछ करें ताकि हमारी दोरोहर आज जिन्दा बच सके